हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru Academy में। मैं Manu Verma आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज हम बात करते हैं Deled 4th semester math, जिसमें आज हम देखेंगे बेलन तथा शंकु। ठीक है, बेलन और शंकु से संबंधित जितने भी प्रश्न होते हैं उनको आज हम डिस्कस करेंगे, जो आपके एग्जाम Deled 4th semester के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं बेलन। ठीक है, वैसे तो आप इसको जानते भी होंगे, मैं यहाँ पर थोड़ा सा उसके लिए आपको बताने की कोशिश करूंगा। ठीक है जी हाँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप से ये आपका बेलन होता है। ठीक है, ये आप सभी लोग जानते हैं, ये आपका बेलन होता है। और ये जो है आपका, ये बेलन की हाइट होती है, तो इसे एच से प्रदर्शित करते हैं। ये आपका त्रिज्या होती है तो इसे आर से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ तक भी आपकी ये त्रिज्या होगी, इसे भी आर से प्रदर्शित करेंगे। तो इतनी चीज आप सबको जानना बहुत जरूरी है। बेलन को इंग्लिश में सिलेंडर कहते हैं, तो ये आप सभी लोग जानते हैं। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों, इसके कुछ महत्वपूर्ण सूत्र आते हैं, उन सूत्रों को जरूर याद कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप उनको नहीं याद करेंगे तब तक आप इसको नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आता है कि बेलन का आयतन। ठीक है, बेलन का आयतन मैं यहाँ पे डायरेक्ट आयतन लिख देता हूं, क्योंकि हम यहाँ पर बेलन की ही बात कर रहे हैं। तो बेलन का आयतन बराबर होता है पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच घन सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, ये होता है बेलन का आयतन। ध्यान रखेंगे पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं वक्र पृष्ठ। यहां पर दोस्तों ध्यान रखिए कि क्या होता है कि जब तक आपको ये फॉर्मूले नहीं याद होंगे तब तक आप इसको नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो आपको फॉर्मूले याद होने बहुत जरूरी हैं। ठीक है, तो जब तक आपको ये फॉर्मूले नहीं याद होंगे तब तक आप नहीं कर पाएंगे। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं वक्र पृष्ठ। तो बेलन का वक्र पृष्ठ का जो सूत्र होता है वो होता है आपका टू पाई आर एच। ठीक है, टू पाई आर एच वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, इसको आपको याद रखना है, ये आपका सेकंड फॉर्मूला है। और लास्ट और थर्ड फॉर्मूला आपका आता है बेलन का संपूर्ण पृष्ठ। ठीक है, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ, ये तीन आपको याद रखने पड़ेंगे। आयतन जो होता है बेलन का पाई आर स्क्वायर एच घन सेंटीमीटर, वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच वर्ग सेंटीमीटर, और संपूर्ण पृष्ठ होता है आपका two pi R H plus two pi R square वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है जी हाँ, वर्ग सेंटीमीटर। अब ये आप इस जो सूत्र है इस सूत्र को सिंपल भी कर सकते हैं इस प्रकार से, जी हाँ, आप इसमें टू पाई आर इसको बाहर ले लेंगे तो आपका क्या बचेगा, एच प्लस आर, ये आपका बच जाएगा वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप इसको भी लगा सकते हैं और चाहे तो इसको भी लगा सकते हैं, इन दोनों में से किसी भी सूत्र को आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट कभी कभी इसमें पूछा जाता है खोखले बेलन का आयतन वगैरह पूछा जाता है। तो खोखले बेलन का जो बारे में पूछा जाता है वो मेनली जो आ, कुछ और एग्जाम्स होते हैं उनमें पूछा जाता है। आपके Deled 4th semester में कभी भी खोखले बेलन से नहीं पूछा गया है और ना ही आपके सिलेबस में खोखले बेलन को दिया गया है, ठीक है। तो आपको सिर्फ इतना ही समझना है। अब बात करते हैं दोस्तों शंकु की, ठीक है। शंकु के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, उसके बाद चलते हैं क्वेश्चंस पर कि किस प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं, ओके। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों शंकु की। शंकु क्या होता है? तो शंकु आप सभी लोगों ने देखा भी होगा, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं दोस्तों, कोन कहते हैं। तो कुछ इस प्रकार से होता है, मैं इसको आपको दर्शाने की कोशिश करूंगा। ये आपका जो होता है, ये यहां से ये आपका आर होता है यानी कि त्रिज्या होती है, और ये जो आपका होता है ये आपका हाइट होती है यानी कि ऊंचाई, और ये वाली होती है आपकी एल बोला जाता है, जिसे बोलते हैं हम तिर्यक ऊंचाई। मैं यहाँ पे लिख देता हूं तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई या फिर आप कह सकते हैं कि तिरछी ऊंचाई, ठीक है। तो आप इसको समझ गए होंगे। ये आपका हाइट है यानी कि ऊंचाई और आर यानी कि त्रिज्या। इसके भी आपके तीन फॉर्मूले होते हैं, इन तीन फॉर्मूलों को आप याद रखेंगे। पहला आपका होता है, मैं यहाँ पर लिख देता हूं कि ये शंकु की बा-, शंकु की बात हो रही है, ठीक है, या ये आपकी शंकु की बात हो रही है, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करते हैं तो आयतन, यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख देता हूं कि शंकु का आयतन, ठीक है। मैं यहाँ पर आयतन लिखता हूं, लेकिन आपको याद रखना है शंकु का आयतन बराबर क्या हो जाएगा, तो one upon three pi R square H घन सेंटीमीटर, ठीक है। याद रखेंगे शंकु का आयतन अगर पूछा जाएगा तो आप कहेंगे one upon three pi R square H घन सेंटीमीटर। आपसे नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा जा सकता है वो वक्र पृष्ठ से पूछा जा सकता है, तो आपको वक्र पृष्ठ याद रखना है कि शंकु का वक्र पृष्ठ होता है पाई आर एल, ठीक है, ध्यान रखें पाई आर एल वर्ग सेंटीमीटर, ये आपका शंकु का वक्र पृष्ठ होता है। अगला आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो पूछा जाएगा संपूर्ण पृष्ठ, ठीक है, ये आपका एक और फॉर्मूला है, उसके बाद चलते हैं क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है जी हाँ। तो संपूर्ण पृष्ठ पूछा जाएगा तो संपूर्ण पृष्ठ का आपका फॉर्मूला होता है pi R L plus pi R square वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है दोस्तों, ठीक है। ये आपका सिंपल सा ये प्रश्न है, इसको आपको याद रखना है फॉर्मूला। नेक्स्ट फॉर्मूला एक लास्ट जो आता है वो होता है आपका तिर्यक ऊंचाई, ठीक है। जो मैंने आपको ये वाली तिर्यक ऊंचाई या फिर तिर्यक, तिर्यक या फिर तिरछी ऊंचाई जो लिखा हुआ आता है उसका भी फॉर्मूला होता है, इसे एल से प्रदर्शित करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका R square plus H square, ठीक है, लेकिन ये होता है अंडर रूट में। तो आपको इतने जो फॉर्मूले हैं वो याद करने पड़ेंगे। इसके बाद चलते हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है जी हाँ। अब देखिए एकदम से महत्वपूर्ण क्वेश्चन कौन सा आता है, ओके। तो ये रहा आपका दोस्तों क्वेश्चन जो है आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसमें आपको बेलन की ऊंचाई दी गई है 18 सेंटीमीटर, त्रिज्या दी गई है 10.5 सेंटीमीटर और पूछा है आपसे कि बेलन का आयतन बताइए, बेलन का वक्र पृष्ठ भी बताना है और बेलन का संपूर्ण पृष्ठ भी आपको बताना है। तो इसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, इसीलिए मैंने आपको इस प्रश्न को रखा है। ध्यान रखना है बेलन की ऊंचाई, ऊंचाई को एच से प्रदर्शित करते हैं और त्रिज्या को आर से प्रदर्शित करते हैं, तो आप इसको एच मान सकते हैं और इसको आर मान लेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था, तो सबसे पहले हम यहां पर निकाल लेते हैं बेलन का आयतन, ठीक है। यहाँ बेलन का आयतन, ओके, बेलन का आयतन हमें निकालना है। बेलन के आयतन का मैंने सूत्र लिखवाया था, क्या था दोस्तों, तो ध्यान रखना था आपको, मैंने आपसे कहा था कि इनका यूज होगा pi r square H, pi r square H इसका फॉर्मूला होता है, तो आप इसको करेंगे। तो मैंने आपको यहाँ पर लिख दिया है कि बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच ही आपका होता है, मैंने आपको बताया था। अब आपको पता होना चाहिए कि जो पाई का मान होता है, पाई का मान बाईस बटे सात होता है, ये चीज आप जानते हैं। आर, आर की वैल्यू यानी कि त्रिज्या आपकी 10.5 सेंटीमीटर दी है, यानी कि इसका स्क्वायर है, तो आप इसको 10.5 गुणे 10.5 लिख सकते हैं, क्योंकि स्क्वायर है तो स्क्वायर के लिए हम दो बार लिख देते हैं, ठीक है। एच, एच की वैल्यू आपकी 18 सेंटीमीटर दी है, तो आप इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। अब आपको सिंपली इसमें क्या करना है वो आपको समझना है, ठीक है जी हाँ। अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, बहुत ही सिंपल तरीके से कराऊंगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है, ठीक है जी हाँ। अब आपको क्या करना है, आप बाईस बटे सात को यहाँ पे लिख देंगे डायरेक्ट जैसा लिखा हुआ है, गुणे दस पॉइंट पांच गुणा दस पॉइंट पांच, इनकी अगर हम गुणा करते हैं तो आपका आंसर आएगा एक सौ दस पॉइंट टू फाइव, ठीक है। आप इनकी गुणा कर लेंगे और गुणे में आपका ये अठारह चल रहा है, ठीक है, बराबर।
बाईस बट्टे सात, ओके, बाईस बट्टे सात गुणे एक सौ दस पॉइंट पच्चीस गुणे अठारह। मैं बिल्कुल दोस्तों आपको डिटेल में करा रहा हूं, जिस प्रकार से आपको डीएलएड के एग्जाम में करना होता है सेम उसी प्रकार से करा रहा हूं, बिल्कुल भी कहीं भी आपको शॉर्टकट नहीं मारना है, ठीक है। तो आप इससे और इसको क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर लेंगे तो आपका पंद्रह पॉइंट पिचहत्तर ये हो जाएगा अगर आप इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। और जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे, अब आपका क्या बचेगा, इधर बाईस गुणा पंद्रह पॉइंट सेवन फाइव गुणे अठारह बचेगा। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका दोस्तों, जी हाँ, ये आएगा, जी हाँ बिल्कुल छह हजार दो सौ सैंतीस सेंटीमीटर क्यूब, या फिर आप घन सेंटीमीटर भी आप लिख सकते हैं, चाहे सेंटीमीटर क्यूब लिख दीजिए या फिर घन सेंटीमीटर लिख दीजिए, दोनों एकदम से सही हैं। तो मुझे लगता है कि यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। और अब देखते हैं दोस्तों यहां पर नेक्स्ट बेलन का वक्र पृष्ठ, ठीक है, बेलन का वक्र पृष्ठ देखते हैं जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूं बेलन का, बेलन का वक्र पृष्ठ, बेलन का वक्र पृष्ठ। अब बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र क्या था, तो दोस्तों सूत्र याद रखना बहुत जरूरी है, मैंने आपसे स्टार्टिंग में ही कहा था। तो होता है इसका टू पाई आर एच वर्ग सेंटीमीटर, टू पाई आर एच वर्ग सेंटीमीटर, टू लिख देंगे। पाई का मान बाईस बटे सात होता है, आर का मान इसमें यहाँ पे त्रिज्या दी हुई है दस पॉइंट पांच सेंटीमीटर, ठीक है, दस पॉइंट पांच सेंटीमीटर गुणे एच की वैल्यू आपको अठारह दी गई है, तो आपको यहां तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अब आप इसको सॉल्व कर लेंगे और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कर लीजिए दोस्तों, यहां पर आपका दो, जी हाँ, ये आपका दो गुणे बाईस बटे सात, जी हाँ, दो गुणे बाईस बटे सात है, तो आप यहां पर क्या कर सकते हैं इस, चलिए मैं यहाँ पे लिख ही देता हूं पूरा, चलिए एक मिनट रुकिए, मैं यहीं पे कट कर देता हूं थोड़ा सा, ठीक है। सात से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे, सात से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आना चाहिए, आंसर आएगा आपका वन पॉइंट फाइव, ठीक है। सात से अगर आप दस पॉइंट पांच को डिवाइड करेंगे, भाग करेंगे तो आपका आंसर आएगा वन पॉइंट फाइव। तो मैं यहाँ पर गुणे में वन पॉइंट फाइव लिख देता हूं, थोड़ा सा शॉर्टकट मैं ले लेता हूं, लेकिन आपको बता देता हूं कि आपको शॉर्टकट नहीं करना है, ठीक है ना, आपको शॉर्टकट बिल्कुल भी नहीं मारना है। अब आपका क्या बचा, दो गुणे बाईस गुणे एक पॉइंट पांच गुणे अठारह, और जब आप इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा एक हजार एक सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना है। मुझे पता है कि इतना तो आप गुणा कर ही लेंगे, इसमें आपका टाइम वेस्ट कराना बेकार है, इसीलिए मैं यहाँ पे आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूं। चलते हैं दोस्तों संपूर्ण पृष्ठ की तरफ। अब देखते हैं संपूर्ण पृष्ठ, ठीक है, जी हाँ, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ। अब आप लास्ट इसमें बेलन का संपूर्ण पृष्ठ और देख लेंगे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं बेलन का संपूर्ण पृष्ठ, ठीक है, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ। मुझे लगता है दोस्तों वीडियो एकदम से अच्छी लग रही होगी, और वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों, ठीक है, लाइक और शेयर करते रहें दोस्तों। और यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि बेलन का संपूर्ण पृष्ठ का जो सूत्र होता है वो two pi R H plus R होता है, मैंने आपको बताया था इसका सूत्र, ठीक है। तो आपको याद रखना था, मैंने आपसे उस टाइम भी कहा था। तो आप इसको जब यहां पर वैल्यू पुट कर देंगे, टू इंटू पाई का मान कितना होता है, पाई का मान बाईस बटे सात होता है, गुणे आर का मान आपको दिया गया था, आर की वैल्यू यहाँ पे दस पॉइंट पांच सेंटीमीटर थी ये वाली, तो आप यहाँ पे दस पॉइंट पांच लिख देंगे और यहाँ पर ब्रैकेट में आप लिख दें एच, एच की वैल्यू अठारह है और आपका प्लस आर की वैल्यू दस पॉइंट पांच है। तो आपने बस अभी तक वैल्यू को पुट किया है। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस सेवन से इसको आप डिवाइड कर सकते हैं, तो आपका आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, ठीक है, ये आपका आ गया। तो यहां पर आपका क्या बचता है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं टू इंटू यहाँ पे केवल और केवल बाईस बचेगा गुणे वन पॉइंट फाइव, और ये आपका हो जाएगा, इसको आप जोड़ लेंगे अठारह और इसको आप जोड़ लेंगे तो आपका अठारह और ये हो जाएगा दस, सॉरी ये हो जाएगा आपका अट्ठाईस पॉइंट, जी अट्ठाईस पॉइंट पांच हो जाएगा। और जब आप इन सब का मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि इसका इसका इन सब का आप मल्टीप्लाई करेंगे, तो चलिए मैं यहाँ पे कर देता हूं, जैसे बाईस का और मल्टीप्लाई करेंगे दो का और बाईस का मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा आपका चवालीस, और चवालीस और आप इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका हो जाएगा अट्ठाईस का, अगर आप वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा ये बयालीस पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा एक हजार आठ सौ इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये आपका दोस्तों हो गया ये क्वेश्चन। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूं अब, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा दोस्तों आपका नेक्स्ट अगला बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। अब आप कह रहे हो सर ये तो हमें सबसे ज्यादा कठिन दिख रहा है, सिंपल कैसे हो गया? और आपको बताना चाहूंगा ये जो आपका क्वेश्चन है ये आपका डीएलएड 2019 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत टफ क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन सिंपल भी बहुत है, बस आपको समझने की देरी है। इसमें कहा गया कि 10 सेंटीमीटर लंबाई और 3.5 सेंटीमीटर चौड़े आयत को लंबाई के परतह घुमाने पर बने बेलन का आयतन बताइए। आपको यहां समझना ये है कि ये एक आयत है, ठीक है, ये एक आयत है और आयत में क्या है, ये लंबाई है इसकी 10 सेंटीमीटर, ठीक है, ये चौड़ाई है इसकी 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है, इतना आपको पता होना चाहिए। अब इसको क्या किया, इसके यहां पर देखना है 10 सेंटीमीटर लंबाई और 3.5 सेंटीमीटर चौड़े आयत, अब आयत हमने बना लिया को लंबाई के परतह घुमाने पर, लंबाई, ये जो लंबाई है, लंबाई के परतह घुमाने पर बने बेलन का आयतन बताना है। अब बेलन आपका इससे किस प्रकार से बन सकता है, ठीक है, यहां से थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं है। यहां से आप देख सकते हैं इस प्रकार का आपका बेलन होता है, यहां से ये ऐसे होता है और ये ऐसे होता है, ठीक है। तो आपको इतना क्लियर होना चाहिए कि यहां पर सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी ये वाली जो, इसकी जो चौड़ाई थी, ठीक है, ये इसकी भी तो चौड़ाई बनेगी भाई जब आप इसको फोल्ड करेंगे तो, ठीक है। एक पेपर के तौर पे इसको समझ सकते हैं, जिस प्रकार से हम पेपर को फोल्ड करते हैं उसी प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। तो जो इसकी ये चौड़ाई थी वो इसकी भी तो चौड़ाई हो सकती है, तो बिल्कुल हो सकती है, 3.5 सेंटीमीटर इसकी ये चौड़ाई हो जाएगी, ये वाली, ठीक है। आप इसे चौड़ाई कह सकते हैं या लंबाई, आप जो भी समझें आप समझ सकते हैं। अब आपको करना क्या है कि यहां पर समझना यह है कि जो चारों ओर जो घुमाया गया है इसके चारों ओर, ये क्या होता है, ये परिधि होती है और यही है आपका 10 सेंटीमीटर, ठीक है। ये वाला जो आपका ये चारों ओर जो घुमाया गया है यही आपका 10 सेंटीमीटर है, जिसे परिधि कहेंगे, ठीक है, क्योंकि चारों ओर का जो भाग होता है वो आपका परिधि कहलाता है, ये आपको पता होना चाहिए। अब यहां पर आपको सिंपल सा एक काम करना है दोस्तों, क्या करना है वो आप समझ लीजिए। आपको क्या करना है, वृत्त की परिधि, आपको सिर्फ परिधि पता है, यहां पर लंबाई नहीं पता, ऊंचाई आपको पता लग गया ये हाइट बस, ठीक है, लेकिन आपको त्रिज्या नहीं पता, कुछ भी नहीं पता। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, वृत्त की परिधि, ठीक है, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि का जो सूत्र होता है वो होता है टू पाई आर. क्या होता है दोस्तों, टू पाई आर वृत्त की परिधि का सूत्र होता है। और यहां पर आपको त्रिज्या निकालनी है, क्योंकि जब तक आपको त्रिज्या नहीं पता होगी आप नहीं कर पाएंगे। तो आप यहां पर त्रिज्या का फॉर्मूला लगा देंगे, आर बराबर क्या हो जाएगा, यानी कि आर को अगर आप इधर लेके आएंगे तो आप एक चीज बताइए मुझे, ठीक है, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि तो आपको 10 दी गई थी ना, यहाँ पे वृत्त की परिधि 10 दी गई थी या नहीं दी गई थी दोस्तों, ठीक है। तो जब हम आर को इधर लेकर आएंगे तो ये 10 आपका यहां आ जाएगा और ये पाई गुणे दो, ठीक है, ये आपका इसके बटे में पहुंच जाएगा, ठीक है जी हाँ। तो आर बराबर आपका कितना हो जाएगा, आप इससे इसको काट देंगे तो आर बराबर आपका पांच बटे पाई हो जाएगा। समझ में आया? नहीं समझ में आया एक बार और रिपीट कर दे रहा हूं क्योंकि थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, थोड़ा सा घुमाया गया है आपको इस प्रश्न में, टफ नहीं है, बस आपको घुमाया गया है। इसमें बताया गया कि 10 सेंटीमीटर लंबाई थी आयत की, 3.5 सेंटीमीटर चौड़ाई थी। अब क्या किया गया, एक बेलन के परतः घुमाया गया, तो यहां पर जो टोटल ये वाली जो होगी ये इसकी परिधि बनेगी दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं, और ये वाला इसका क्या बन जाएगी, ये आपकी हाइट बन जाएगी, ठीक। इतना समझ में आया। अब आपको त्रिज्या निकालनी पड़ेगी क्योंकि त्रिज्या आपको जब तक नहीं पता होगा तब तक आप क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। तो वृत्त की परिधि हमें पता है और त्रिज्या अगर हमें निकालनी है तो वृत्त की परिधि का हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया है। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. अब यहाँ पर परिधि, वृत्त की परिधि 10 सेंटीमीटर दी गई थी यहाँ पे पहले से, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आर बराबर आर को आप इधर ले लेंगे तो 10 बटे आपका पाई गुणे दो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप टू पाई भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो से हमने इसको 10 को काट दिया तो पांच बटे पाई ये आर का मान आ गया, यानी कि त्रिज्या आपको पता लग गई, ठीक है, क्लियर ना। अब आप यहाँ पे निकाल सकते हैं कि अब आपको क्या निकालना है, बेलन का आयतन निकालना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख देंगे, मैं यहाँ पर आयतन लिख देता हूं डायरेक्ट, ठीक है जी हाँ। आप लिखेंगे बेलन का आयतन, ठीक है। थोड़ा सा जगह का अभाव है, स्पेस का अभाव है, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा शॉर्ट कर देता हूं। बेलन का आयतन अगर आपको निकालना है, सूत्र क्या होता है, pi R square H, pi R square H, pi. अब पाई को आप यहां पर वैल्यू मत लगाइए, ठीक है। वैल्यू क्यों नहीं लगाएंगे मैं अभी आपको बताऊंगा। गुणे आर की वैल्यू यहां पर अभी हमने निकाली थी पांच बटे पाई। अब आपको पाई से पाई काटना था ना, इसलिए इसकी वैल्यू मत रखिए अभी। गुणे आप यहाँ पर पांच बटे पाई फिर लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है, और गुणे हाइट आपकी तीन पॉइंट पांच सेंटीमीटर है, ठीक है जी हाँ। तो इस पाई से आप इस पाई को काट सकते हैं, कट गया ना। अगर आप इस पाई से इस पाई को काट देंगे तो आपका क्या बचेगा, यहां पर तो कुछ बचना नहीं, यहां पर सिर्फ पांच बचेगा। तो पांच गुणा पांच बटे पाई गुणे आपका ये क्या बचेगा, तीन बटे तीन पॉइंट पांच। तीन पॉइंट पांच को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए क्वेश्चन को सिंपल करना है ना, हमें क्वेश्चन को सिंपल करना है, इसलिए हम थोड़ा सा अपना लॉजिक लगाएंगे कि तीन पॉइंट पांच को हम क्या लिख सकते हैं, सेवन पॉइंट दो भी तो लिख सकते हैं, क्योंकि हम दो से इसको डिवाइड करें तो यही आंसर आएगा। यानी कि लिखा यही है लेकिन लिखने का तरीका चेंज कर दिया है बस, ठीक है। अब आप इसका मल्टीप्लाई कर लेंगे तो पांच पचम पचम पच्चीस, और पच्चीस से आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, ठीक है, एक सौ पचहत्तर हो जाएगा, और बटे में आपका टू पाई हो जाएगा, और ये आपका वर्ग सेंटीमीटर।
ये सिंपल सा क्वेश्चन था जो आपका डीएलएड 2019 के एग्जाम में आया था। मैं यहाँ पे लिख देता हूं डीएलएड 2019 के एग्जाम में आया था, इसको आपको याद रखना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखते हैं शंकु से संबंधित जो क्वेश्चंस होते हैं उनको देखते हैं, जो कि बहुत ज्यादा टफ हो जाते हैं आपको करने में, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये रहा दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन की शंकु की तिर्यक ऊंचाई दी है यहाँ पर 21 सेंटीमीटर, त्रिज्या आपको दी है 8 सेंटीमीटर और आपको बताना है शंकु का वक्र पृष्ठ क्या होता है। अब ये वाला जो आपका क्वेश्चन है ये आपका डीएलएड 2018 के एग्जाम में आया हुआ है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आपको निकालना है शंकु का वक्र पृष्ठ। तो आप यहाँ पे सिंपल फॉर्मूला लगा सकते हैं शंकु का वक्र पृष्ठ, क्योंकि यहाँ पर आपको तिर्यक ऊंचाई भी दी है और त्रिज्या भी दी है, ठीक है। तो आप यहां पर लिख सकते हैं शंकु का वक्र पृष्ठ, शंकु का वक्र पृष्ठ सूत्र क्या होता है, पाई आर एल, ठीक है, पाई आर एल होता है। पाई का मान होता है आपका बाईस बटे सात, आर की वैल्यू, आर क्या होता है, त्रिज्या को आर बोलते हैं, तो आर की वैल्यू आपकी एट दी है, गुणे आपकी शंकु की तिर्यक ऊंचाई, इसे एच बोलते हैं, सॉरी तिर्यक ऊंचाई को एल बोलते हैं, और हाइट यानी कि ऊंचाई लिखी हो तो आप उसे एच बोलेंगे, और तिर्यक ऊंचाई के लिए एल, ये आपका एल हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एल यानी कि लिख सकते हैं यहाँ पे 21, ठीक है। तो आप इससे सात से इसको काट देंगे, सात यहाँ इक्कीस, तो आपका क्या बचेगा यहाँ पे बाईस गुणे आठ गुणे तीन, ठीक है, ये आपका बचेगा। तो आप इनका जब मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा कितना, तो आपको आंसर मिलेगा पांच सौ अट्ठाईस वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है, पांच सौ अट्ठाईस वर्ग सेंटीमीटर। मैं यहाँ पे लिख देता हूं 528 वर्ग सेंटीमीटर, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन अब देखते हैं थोड़ा सा टफ लेवल पे आके, ठीक है जी हाँ, जो आपको कर देगा बिल्कुल कंफ्यूज। अब ये क्वेश्चन आता है जो आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर देता है और आप इस क्वेश्चन को गलत कर सकते हैं। इससे पहले हमने देखा था शंकु का वक्र पृष्ठ, और वक्र पृष्ठ का सूत्र होता था दोस्तों पाई आर एल, उसमें पाई की पाई की वैल्यू हमें पता होती है बाईस बटे सात होती है, आर की वैल्यू दी गई थी और यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई भी दी गई थी। लेकिन इसमें आपको आयतन पूछा गया है, और अगर हम आयतन की बात करें कि शंकु का आयतन क्या होता है, तो मैं यहां पर लिख देता हूं शंकु का आयतन, ठीक है। शंकु का आयतन की अगर हम बात करते हैं तो शंकु का आयतन होता है one upon three pi R square H, one upon three pi R square H ये शंकु का आयतन होता है। अब इसमें आपको दोस्तों तिर्यक ऊंचाई यानी कि एल, एल की वैल्यू आपको दी गई है कितनी, दस सेंटीमीटर, त्रिज्या आपको दी गई है छह सेंटीमीटर, लेकिन हाइट तो दी ही नहीं गई है, हाइट नहीं दी गई, तो आप इसमें क्या करेंगे, हाइट को आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे उसको थोड़ा सा समझ लीजिए। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे शंकु का चित्र बना लेते हैं।
ये आपका शंकु हो जाएगा, ठीक। तो अगर हम बात करें यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई कौन सी होती है, मैंने आपको बताया था ये वाली, यानी कि 10 सेंटीमीटर दी गई है, ये तिर्यक ऊंचाई हो जाएगी आपकी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर त्रिज्या दी गई है 6 सेंटीमीटर, त्रिज्या आपकी ये होती है, ये आपकी 6 सेंटीमीटर दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट आपको बताना है ये, और जब तक ये नहीं निकाल पाएंगे तब तक आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सिंपल दोस्तों, आप यहाँ पे क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से, भूल गए ना, भूलना नहीं है, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से मैंने यहाँ पे लिख लिया है। अब आपको क्या करना है, पाइथागोरस प्रमेय आप सभी लोग जानते हैं, मैं थोड़ा सा यहाँ पे शॉर्टकट कर देता हूं। कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। जी हाँ, सिंपल तरीके से करा रहा हूं बिल्कुल। कर्ण का स्क्वायर, कर्ण, अब देखिए 90 डिग्री के जो सामने वाला होता है वो आपका कर्ण होता है, तो कर्ण का स्क्वायर कितना दिया है इसमें, 10 दिया है। कर्ण का स्क्वायर किसमें कितना दिया है दोस्तों, तो कर्ण का स्क्वायर बताइए दोस्तों, जी हाँ 10 दिया है बिल्कुल, तो 10 का स्क्वायर हो जाएगा बराबर लंब, लंब क्या होता है, लंब ये वाला होता है, तो लंब आपको दोस्तों निकालना है, ध्यान रखना है, लंब आपको निकालना है, तो आप इसको h मान सकते हैं ना, तो यहाँ पे h का स्क्वायर लिख लिख दीजिए, या फिर आप यहाँ पे लंब का स्क्वायर ही लिखा रहने दे सकते हैं, ठीक है। प्लस आधार कितना दिया, तो आधार 6 दिया, यानी कि 6 का स्क्वायर हो जाएगा। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको दोस्तों क्या करना है, ये कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा, माइनस ये 36 हो जाएगा, 36 को हम इधर ले लेंगे, यानी कि 6 छंग 36, तो इधर ले लेंगे, h का स्क्वायर बराबर चल रहा है ये, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अगर आपको यहाँ पर माइनस कर देंगे तो आपका कितना बचेगा, 64 बचेगा, h का स्क्वायर बराबर 64, ठीक है। तो h बराबर आपका 8 आ जाएगा, ठीक है। इतना आप जानते हैं कि h के इधर भी वर्ग है, यानी कि ये स्क्वायर लगा हुआ है, और ये किसका वर्गमूल होता है, तो 8 का वर्गमूल होता है, यानी कि h बराबर आपका 8 आ गया। अब आपको h की वैल्यू पता लग गई, तो आपको h की वैल्यू पता लगी, r की वैल्यू दी गई है और पाई का मान आप सभी लोग जानते हैं। अब आप यहां पर इसको निकाल सकते हैं। अब आपको क्या करना है, एक बटे तीन गुणे पाई का मान कितना होता है, तो आप सभी लोग जानते हैं बाईस बटे सात पाई का मान होता है। आर की वैल्यू आपकी कितनी दी गई है, आर की वैल्यू यहां पर 6 दी गई है, तो आप यहां पर 6 गुणा छह लिख सकते हैं, ठीक है, यानी कि स्क्वायर है ना, तो छह गुणा छह लिख सकते हैं। गुणे h की वैल्यू यहां पे अभी आपने निकाली थी 8 आ गई, तो अब आप क्या करेंगे, अब आप इनकी गुणा भाग कर लीजिए, क्योंकि इतना टाइम मैं वेस्ट नहीं करूंगा आपके लिए, और आप सिंपली इसकी गुणा भाग कर ही सकते हैं, ये तो मैं जानता हूं, ठीक है। मैं जान सिंपल करना है, आप इससे इसको काट भी सकते हैं, इससे इसको काट लीजिए, बाकी जो भी बचा उनकी गुणा कर लीजिए। आंसर मैं आपको बता देता हूं, आंसर आ जाएगा आपका, आ, ये लगभग आएगा आपका तीन सौ एक पॉइंट फोर फोर घन सेंटीमीटर, ठीक है।
ये आपका आंसर आ जाएगा। आपको सिंपली दोस्तों करना क्या है वो लॉजिक समझिए, करना क्वेश्चन को किस तरीके से है। आप ये गुणा भाग ये नहीं सिखा रहा हूं मैं आपके लिए, समझ रहे ना, मैं आपके लिए गुणा भाग करना नहीं सिखा रहा हूं, आपको तरीका सिखा रहा हूं और वो मैं आपको बहुत ही बेहतर तरीके से करा रहा हूं। आप बस क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखिए कि कैसे करते हैं, ठीक है जी हाँ। देखते हैं अगले क्वेश्चन के लिए जो आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए बहुत ज्यादा टफ भी हो सकता है और बहुत ज्यादा सिंपल भी हो सकता है। कैसे, बस आपको थोड़ा सा समझना है, ठीक है। समझना क्या है कि एक मदारी की टोपी शंक्वाकार है, मतलब शंकु के आकार की है। यदि उसमें 840 वर्ग सेंटीमीटर कपड़ा लगा हो तो उसके गोल सिर का परिमाप 56 सेंटीमीटर हो तो टोपी की तिर्यक ऊंचाई बताइए। आपको टोपी की तिर्यक ऊंचाई बतानी है। यहां पर थोड़ा सा आपको कुछ समझना है। समझना क्या है, मैं यहां पर आपके लिए थोड़ा सा चित्र बना देता हूं तो चित्र से बेहतर आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हैं आपको तिर्यक ऊंचाई निकालनी है, यानी कि ये एल आपको निकालना है, ठीक है जी हाँ। अब आपको यहां पर दिया क्या क्या गया है वो आप समझिए। आपको यहां पर एक मदारी की टोपी शंक्वाकार है, उसमें 840 वर्ग सेंटीमीटर कपड़ा लगा है। 840 वर्ग सेंटीमीटर कपड़ा लगा है, इसका मतलब समझिए कि जो पूरी जो बनी हुई है वो कितने की बनी हुई है, यानी कि टोटल का जो वक्र पृष्ठ है वो आपका दिया गया है कितना दोस्तों, वो आपका 840 दिया गया है। तो आप यहां पर ये भी लिख सकते हैं शंकु का वक्र पृष्ठ, ठीक है, शंकु का वक्र पृष्ठ, ठीक है। वक्र पृष्ठ का मतलब होता है कि टोटल जो कपड़ा लगा है उसमें उसकी बात हो रही, तो वक्र पृष्ठ आपका होता है वैसे पाई आर एल होता है, और जिसका मान आपको 840 इसमें दिया गया है। यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब आपको समझना यह है कपड़ा लगा है तो उसके गोल सिर का परिमाप, अब गोल सिर कौन सा है, इसका जो परिमाप है टोटल वो कितना है, ये छप्पन सेंटीमीटर है। कितना है, छप्पन सेंटीमीटर। मैं यहाँ पे लिख देता हूं छप्पन सेंटीमीटर। अब गोल सिर का इन्होंने सिर्फ परिमाप बोल दिया, लेकिन ये दोस्तों क्या होता है, ये तो आपकी परिधि होती है ना, ये तो आपका परिधि होती है, और परिधि का जो फॉर्मूला होता है टू पाई आर होता है, तो टू पाई आर बराबर आपका छप्पन सेंटीमीटर है। इतना आपको समझना है बस, ठीक है। तो परिधि आपकी यानी कि परिधि कितनी दी गई है, तो परिधि आपकी, परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर होता है, और इसका मान दिया गया है छप्पन सेंटीमीटर। बस सिंपल से ये चीज समझनी है, इतना आपने समझ लिया तो आपने समझ लीजिए कि प्रश्न को कर लिया। अब यहां पर आपको समझना क्या है वो आप थोड़ा सा देखिए, ठीक है।
तो आप जरा इसको देखिए कि यहां पर अगर हमें निकालना है पाई आर बराबर कितना हो जाएगा, तो छप्पन बटे दो हो जाएगा। तो आप इससे इसको डिवाइड कर लेंगे तो आंसर आपको कितना मिल जाएगा, 28 सेंटीमीटर मिल जाएगा। तो आपको पाई आर की जो वैल्यू मिल गई वो 28 सेंटीमीटर मिल गई। यहां तक समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया होगा, यहां तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब दोस्तों बात करते हैं यहां पर कि आपको निकालना है शंकु का वक्र पृष्ठ। अब वक्र पृष्ठ जब आप फॉर्मूला लगाएंगे तभी आपकी तिर्यक ऊंचाई निकल पाएगी, क्योंकि पाई आर एल में जब आप इसको रखेंगे तो आपका तिर्यक ऊंचाई आ जाएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर शंकु का वक्र पृष्ठ यहाँ पर मैं लिख देता हूं, ठीक है, पाई आर एल बराबर। अब पाई आर एल बराबर कितना दिया गया है, इसमें 840 दिया गया है। अब आपको करना क्या है, पाई आर एल, पाई आर की वैल्यू पहले से इसमें हम, अभी हमने निकाली थी, 28 आ गई थी। देखिए पाई और आर इन दोनों की वैल्यू 28 आई थी, गुणे एल आपको दोस्तों इसमें निकालना है, ठीक है, एल आपको निकालना है, यह गुणा में आपका 840 है। अब आपको करना क्या है, एल बराबर क्या हो जाएगा, मैं यहां पर कर देता हूं साइड में, ठीक है, जिससे कि थोड़ा सा स्पेस बचा रहे। एल बराबर क्या हो जाएगा, तो 840 और बटे में आपका आ जाएगा ये वाला 28 इसके बटे में आ जाएगा। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब जब आप इससे इसको काट देंगे तो ये आपका आएगा 30 सेंटीमीटर, ठीक है, 30 सेंटीमीटर। तो इसकी वैल्यू जो आई वो आपकी 30 सेंटीमीटर आ गई दोस्तों, ठीक है। तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत जबरदस्त होने वाला है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान से देखिए। तो इस क्वेश्चन को दोस्तों करेंगे, ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसमें आपको दिया गया है शंकु की ऊंचाई आपको 48 सेंटीमीटर दी गई है, यानी कि एच बराबर 48 सेंटीमीटर है, त्रिज्या आपको 14 सेंटीमीटर दी गई है और यहाँ पर आधार का व्यास दिया गया है 28 सेंटीमीटर, ठीक है। और पूछा है आपसे कि शंकु का वक्र पृष्ठ आपको बताना है, क्या बताना है दोस्तों, शंकु का वक्र पृष्ठ बताना है। तो शंकु का वक्र पृष्ठ मैं यहाँ पे लिख देता हूं वक्र पृष्ठ। तो वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ये होता है पाई आर एल, ठीक है, पाई आर एल होता है। और यहां पर दोस्तों आपको पता ये होना चाहिए, पाई की वैल्यू आपको पता है, आर की वैल्यू भी आपको पता है, लेकिन आपको एल की वैल्यू नहीं दी गई है। यहां पर ऊंचाई दी गई यानी कि हाइट की वैल्यू दी गई है, लेकिन एल की वैल्यू नहीं दी गई है। तो आपको एल की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। कैसे निकालेंगे उसको थोड़ा सा समझ लीजिए। मैं यहां पर एक शंकु का चित्र बना देता हूं थोड़ा सा, ठीक है। जी हाँ, मैंने यहां पर आपको शंकु का यहाँ पे चित्र बना दिया। ये आपको यहाँ पर शंकु की ऊंचाई यानी कि हाइट ये वाली दी गई है, कितनी दोस्तों, 48 सेंटीमीटर, ठीक है। यहां पर त्रिज्या, त्रिज्या कितनी दी है, त्रिज्या आपकी 14 सेंटीमीटर है, सॉरी त्रिज्या आपकी 14 सेंटीमीटर है, ओके।
तो त्रिज्या ये इसमें, इसमें आपकी 14 सेंटीमीटर दी गई है, ये वाली आपकी 14 सेंटीमीटर है। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, इसकी वैल्यू एल की वैल्यू जब तक नहीं निकालेंगे तब तक आपका क्वेश्चन नहीं होगा। आप इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। कौन सी होती है पाइथागोरस प्रमेय? तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आप उसको करेंगे तो उस प्रकार से आप क्वेश्चन को कर लेंगे और इसमें वैल्यू रख देंगे। तो इसमें मैं ज्यादा कुछ नहीं कराने वाला हूं और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। और दोस्तों एक चीज मुझे समझ नहीं आती, क्या मैं आपके लिए अच्छा नहीं पढ़ा रहा हूं? क्या बेहतर तरीके से आपको शिक्षा प्रोवाइड नहीं कराई जा रही है? आप मतलब कंजूसी करते हैं यार, मतलब पता नहीं चलता कि आप चाहते क्या हैं। देखिए हर तरीके से आपको हर प्रयास किया जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं बेहतर तरीके से सारी चीजें की जाती हैं। आप मतलब लाइक नहीं करते, पहली चीज लाइक नहीं करते। आप अपने भाई बहनों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए शेयर करिए, ठीक है। एक चीज हमेशा याद रखिए, आप लोग पता है क्या करते हैं, देखते हैं कि अरे ये तो एक छोटा चैनल है, मतलब हमारा चैनल है Shree Guru Academy है, लेकिन इतना बड़ा नहीं है दोस्तों। तो आप देखते हैं अरे छोटा चैनल है, अरे भाई एक चीज बताइए, इंसान हमेशा छोटे से ही बड़ा होता है, कभी बड़ा पैदा नहीं होता। आप क्या इतने ही बड़े पैदा हुए थे? नहीं, आप छोटे थे पहले, छोटे से धीरे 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 ग्रो करके आप इतने बड़े हो पाए आज। देखना एक दिन ऐसा आएगा आपका ये परिवार Shree Guru Academy भी एक बहुत बड़ा परिवार बनेगा, लेकिन आपका सहयोग चाहिए, आपका समर्थन चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर करें दोस्तों, ठीक है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने सभी भाई बहनों के लिए वीडियो को शेयर कर दीजिए, ठीक है जी हाँ। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, लेकिन फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और तैयारी करते रहिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।